आज हम बनाने जा रहे हैं एक डिफ्रेशिंग ड्रिंग जिसका नाम है मिंट लेमोनेट तो चले बनाना शुरू करते हैं नमस्ते फ्रेंड वेल्कम टू माई चैनल मिंट लेमोनेट बनाने के लिए हमें 1.5 पुदिना चाहिए यानि मिंट लेप्स और इसका डंठल हटाकर अच्छी तरह से वास करके ले लेंगे तो मैंने ले लिए हैं और एक घर पर भी बहुत असानी से उग जाते हैं देखें मैंने उगा रखे हैं मैं आपको दिखाती इसका टानिया कोई गमलावगर में डाल दीजे तो बहुत ही असानी से उगाते हैं इन दिनो और हमें चाहिए स्प्राइट इसके जगह पानी भी ले सकते हैं और प्लेन सोड़ा वाटर भी ले सकते हैं जिससे आपको इच्छा हो उसे बना सकते हैं और यह सुगर सीरफ है जगह चीनी पाउडर भी ले सकते हैं और थोरा सा नीबू का स्लाइस काट लिये हैं और ये नीबू का रस है और ये आधा नीबू रखे हैं काट कर इसे डालेंगे और हमें चाहिए खुब धेर सारा आइस तो चलिए अब मुईतो बनाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम पुदिना को एक जार में रख लेते हैं और थोड़ा सब बचा के रख लेंगे अब इसमें ये पूरा आइस रख लेंगे और चलिए इसे ग्रैंड करते हैं अब इसमें दो चार्च मस पानी डाल देंगे ग्राइनर में ऐसा ही नहीं पीशे गाए और इन्हें हम बहुत बारिक भी नहीं पीशेंगे ज़स्ट हलका ग्राइन करेंगे अब यह जो बांकी का मिन्ट स्लिप्स है इन्हें खलवट्टे में थोड़ा सक कुछ लेंगे और य इस तरह से बस अब यह हो गया तो हम डिंक बनाने के लिए सारे चीजे त्यार कर लिए अब सब करते हैं तो कोई जार लीजिए अथवा ग्लास लीजिए तो आज मैं डिंक दो तरह से सब करके दिखा रहे हूं तो सबसे पहले चिनी पाउडर लेंगे तो आप जितना मीठा पसंद करते हैं विशी साब से चीनी लीजेगा आथ पर चीनी पाउडर और इसमें एक बरे चम्माच लिमन जूस डाल रहे हैं अब इसमें डालते हैं जो पुदीना और आइस पीस कर रखे हैं वो डाल लेंगे तिन चार चम्माच और इन्हें चान भी सकते हैं यदि इस्ट् पानी की जगह आप इस्प्राइट भी डाल सकते हैं लेकिन चीनी का मातरा कम किजिए गा इसमें तो अब इसे मिला लेते हैं एक बार अब हम इसमें तिन चार पीस आइस क्यूब का डाल लेते हैं जिससे ठंदा रहे गाए अब इसका कवर लगा कर टाइट कर देंगे और सर्फ करेंगे इस तरह से अब मैं दुसरे में सर्फ करके दिखाती हूं तो इसमें मैं इस्पाइट डालेंगी तो इसमें दो चम्माच डाले हैं सुगर शिरप और एक चम्माच लेमन जूस अब तिन चार पीस आइस क्यूब का डाल लेंगे या अपने टेस्ट के अंशार से आइस क्यूब डालेंगे अब इसमें दो सलाइस लेमन का डाल लिए हैं अब इसमें थोरा सा कुटा हुआ लेमन और पुदिना अब इसमें डाल रहे हैं चार चम्माच जो हम आइस और पुदिना को पिसके रखे थे वही अब हम इसमें डालेंगे इस प्राइट एक बार इन्हें इस तरह से चला देते हैं चम्म से और एक lemon slice को side से काट कर इस तरह से लगा देंगे और एक strawberry इसमें लगा देंगे जिसे पीने में असानी होगी तो अब यह दोनों तरह के drink बनकर तयार है तो आपको इन में से जो पसंद हो उस तरह से बना कर पी सकते हैं तो लीजे हमारा मिन प्लेमोनेड और भरजन मोहितों बनकर तयार है यह बहुत ही अच्छी डिंक है आप जरूरी इने बना कर पीजेगा यह आपको बहुत ही पसंद आएंगे घर में गेस्ट आते हैं तो उनको भी पिलाएं सभी को बहुत पसंद आएंगे तो आप ए डिंक बनाएए और अपना अन्भम मेरे साथ सेर कीजेगा तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए रेस्पी के साथ